एपिसोड नंबर टेन की स्टार्टिंग होती है और किन लुआई मन में सोच रही होती है, मेरा दिल इतना खाली खाली क्यों लग रहा है? फिर वो ली के बारे में सोचती है और चिल्लाते हुए कहती है, ये मुझे क्या हो रहा है? मैं उसके बारे में क्यों सोच रही हूँ? किन लुआई जागो। अभी किन लुआई को एक आवाज़ आती है और वो कहती है, ली, क्या ये ली है या और कोई? कहीं चोर तो नहीं? फिर वो डरते डरते आगे बढ़ती है और गेट से झांकते हुए देखती है, जहाँ दो व्यक्ति घर के अंदर आ रहे होते हैं। वो लोग और कोई नहीं, ये हाव और ली होते हैं और ली नशे में धुत होता है और ये हाव कहता है, बॉस को यहाँ तक लाने में मेरी कमर ही टूट गई। फिर वो सोफे पर बैठकर कहता है, मैं बहुत थक गया हूँ। फिर वो मोबाइल निकालता है और मन में कहता है, इस समय तो बॉस की पत्नी सो रही होंगी, क्या मुझे उन्हें उठाकर कहना चाहिए कि बॉस की देखभाल करे? भी किन लुआई अपने रूम से बाहर आते हुए कहती है, तुम कौन हो? और ये हाव घबराते हुए खड़ा होता है और कहता है, सिस्टर घबराओ मत, मैं बुरा इंसान नहीं हूँ, मैं तो यहाँ बॉस को वापस लेकर आया हूँ और वो बहुत ही ज़्यादा नशे में है। सुन किन लुआई कहती है, उसने इतनी ज़्यादा शराब क्यों पी है? तब ये हाव कहता है, शायद उनका मूड खराब होगा इसलिए। फिर किन लुआई मन में कहती है, क्या उसका मूड खराब था और क्या उसने नूर के साथ शराब पी है? फिर वो ये हाव को कहती है, तुम उसे बॉस कह रहे हो, क्या तुम भी एक नौकर हो? फिर ये हाव कहता है हाँ। और फिर वो मन में कहने लगता है, भी मैं इस बात पर हंस नहीं सकता, मुझे कंट्रोल करना होगा। फिर किन लुआई उसके पास आकर उससे कहती है, वो आमतौर पर यहाँ नहीं रहता, तुम उसे अपने घर ले जाओ। फिर ये हाव ली को उठाता है और कहता है, बॉस ने ड्रिंक पीने से पहले मुझे कहा था कि मैं उन्हें यहाँ घर वापस ले आऊँ। फिर ये हाव ली को बेडरूम में ले जाते हुए कहता है, बॉस बहुत भारी है तो मैं आपकी मदद कर देता हूँ उन्हें बेडरूम में ले जाने में। और वहीं किन लुआई कह रही होती है, नहीं रुक जाओ। फिर वो ले जाकर ली को बेड पर लेटा देता है और किन लुआई से कहता है, तो अब मैं चलता हूँ, गुड नाइट। वहीं किन लुआई कह रही होती है, नहीं रुको। और वहीं ये हाव भागकर वहाँ से निकल जाता है और मन में हँसते हुए कहता है, बॉस सिर्फ़ मैं आपको यहाँ तक लाने में मदद कर सकता हूँ और अब आपको मेरी उम्मीदों पर खरा उतरना होगा। और वहीं किन लुआई कह रही होती है, अरे नहीं, उसने इसे यहाँ छोड़ दिया और वो चाहता है कि मैं इसकी देखभाल करूँ और कल मुझे मेरी बहन की शादी में शामिल होना है। फिर वो ली को हिलाते हुए कहती है, ली जाग जाओ। वो ली को एक थप्पड़ मार देती है और कहती है, ली उठो। फिर वो ली के जूते उतारने लगती है, तभी ली पलट जाता है और किन लुआई उसे कहती है, अरे तुम क्यों पलट गए, पहले अपने जूते उतारो। फिर वो सर पकड़ते हुए कहती है, अब मेरे पास कोई रास्ता नहीं है। फिर वो ली से कहती है, अरे मेरे लिए थोड़ी जगह तो बनाओ सोने के लिए, चलो छोड़ो भी, अब मुझे जाकर सोफे पर ही सोना होगा। फिर वो ली पर ब्लैंकेट डालने लगती है और तभी ली जाग जाता है और किन लुआई का हाथ पकड़ लेता है और किन लुआई मन में कहती है, वो जाग गया। फिर ली उसे गले लगा लेता है और किन लुआई कहती है, तुम ये क्या कर रहे हो? फिर ली कहता है, म्यूलिंग प्लीज़ मत जाओ। किन लुआई कहती है, ली आपने फिर से गलत लड़की को पकड़ा हुआ है। फिर ली कहता है, म्यूलिंग मेरा पीछा करना बंद करो, मैं तुमसे रिक्वेस्ट करता हूँ। किन लुआई उसके चेहरे को छूते हुए कहती है, वो किस प्रकार की लड़की है जो तुम उसे इतना याद कर रहे हो?
ली कहता है, मत जाओ। फिर किन लुआई मन में कहने लगती है, इसे भूल जाओ, वैसे भी ये सब पहली बार नहीं हो रहा है। फिर किन लुआई ली से कहती है, चिंता मत करो, मैं कहीं नहीं जा रही हूँ, आराम से सो जाओ। फिर ली किन लुआई को छोड़ देता है और किन लुआई उस पर ब्लैंकेट डाल देती है और फिर कहती है, मुझे हमेशा से लगता है कि तुम एक नौकर नहीं हो। और गाइस इसी के साथ एपिसोड नंबर टेन यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।